नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीते शाम छह बजे राष्ट्र को संबोधित किया। पीएम मोदी ने इस संबंध में खुद ट्वीट करके जानकारी दी थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने पूरे संबोधन में लोगों को कोरोना वायरस से सतर्क और स्वस्थ रहने को कहा। पीएम मोदी ने अपने संबोधन में कहा कि हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि देश से लॉकडाउन चला गया है, कोरोना वायरस नहीं। इसलिए त्योहारों के मौसम में हमें लापरवाही बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार 21 अक्टूबर को आसमान साफ रहेगा, जबकि 22 अक्टूबर दोपहर बाद आंशिक रूप से बादल छाएंगे। 23 अक्टूबर को हल्की बूंदाबांदी मेघ गरज के साथ हो सकती है। विभाग के अनुसार 22 से 24 अक्टूबर को देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, पूर्वी सिंहभूम और साहेबगंज में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। शिक्षा मंत्री के स्वास्थ्य में सुधार। चेन्नई के एमजीएम अस्पताल के चिकित्सकों का प्रयास रंग लाया है। राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के स्वास्थ्य में पहले से सुधार हुआ है। मंत्री अभी पूरी तरह से होश में हैं। सोमवार को वे इशारे में बात भी कर रहे थे। हालांकि उन्हें अभी भी एमको सपोर्ट पर रखा गया है। चिकित्सकों के अनुसार ऐसा फेफड़े को आराम देने के लिए किया जा रहा है। झारखंड में रोजगार देने वाले कंपनियों को करेंगे सहयोग, 8000 युवाओं को नौकरी जल्द, मुख्यमंत्री। झारखंड के लोगों को राज्य में ही नौकरी देने वाली कंपनियों को सरकार हर तरह से मदद करेगी। इसकी घोषणा मंगलवार को मुख्यमंत्री hemant Soren ने की है। उन्होंने तमिलनाडु से मुक्त कराई गई झारखंड की 22 बेटियों को नियुक्ति पत्र सौंपा। बता दें कि मुख्यमंत्री ने आने वाले कुछ महीनों में टेक्सटाइल के क्षेत्रों में 8000 युवाओं को नौकरी देने की बात कही है। उन्होंने कहा कि राज्य में खनन के अलावा अन्य क्षेत्रों में भी रोजगार सृजन पर सरकार का विशेष जोर है। पूजा समिति नहीं बांटेगी मास्क, प्रशासन। कोरोना वायरस संक्रमण की रोकथाम के मद्देनजर राज्य सरकार और जिला प्रशासन द्वारा पूजा समितियों को दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। संक्रमण से बचाव के लिए जारी दिशा निर्देश का पालन करना दुर्गा पूजा समितियों के लिए आवश्यक है। साथ ही साथ कहा गया है कि रांची की विभिन्न पूजा समितियां लोगों को मास्क, सैनिटाइजर, किट आदि का वितरण नहीं करेंगी, क्योंकि इससे भीड़ बढ़ने की आशंका अधिक होगी। जिला प्रशासन की ओर से पूजा समितियों को कहा गया है कि दुर्गा पूजा के दौरान ऐसी किसी प्रकार का आयोजन न हो जिससे लोगों की भीड़ लगे। बोनस नहीं मिलने से विरोध में रेल कर्मचारियों ने दिया धरना। वार्षिक बोनस नहीं मिलने से रेल कर्मचारी नाराज हैं। झारखंड में रेल कर्मचारियों ने इसके लिए विरोध शुरू कर दिया है। बता दें कि दक्षिण पूर्व रेलवे मेंस कांग्रेस रांची मंडल ने national federation of railway man के निर्देश पर हटिया में मंडल कार्यालय के समक्ष एक दिवसीय सांकेतिक धरना दिया। उधर पाकुड़ में भी रेल कर्मचारियों ने विरोध प्रदर्शन किया है।
संक्रमण में कमी पर खतरा टाला नहीं, सीएम hemant Soren. मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा है कि राज्य में कोरोना के संक्रमण में काफी कमी आई है, लेकिन इसका खतरा अभी टला नहीं है। उन्होंने त्योहारों में लोगों से मास्क पहनने, शारीरिक दूरी के नियमों के अनुपालन तथा अन्य सावधानियां बरतने की अपील की है। साथ ही उन्होंने कोरोना संक्रमण रोकने में साथ देने के लिए जनता के प्रति आभार जताया है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि झारखंड में कोरोना मरीज के स्वस्थ होने की दर बानवे फीसदी से अधिक हो गई है। विजयादशमी पर भारत से अमेरिका तक 25 लाख परिवार सुंदरकांड का पाठ पढ़ेंगे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के अनुषांगिक संगठन एकल अभियान के प्रयास से विजयादशमी के दिन भारत से लेकर अमेरिका तक सुंदरकांड का पाठ होगा। इस आयोजन में 25 लाख परिवार सम्मिलित होंगे। बता दें कि New Zealand, Canada, Hong Kong, Libya, England सहित कई देशों में रहने वाले एकल अभियान से जुड़े लोगों ने इसके लिए रजिस्ट्रेशन कराया है। सभी लोग अपने अपने घरों में पाठ करेंगे। इसके लिए सुबह छह बजे से लेकर रात्रि दस बजे तक का समय निर्धारित किया गया है। जैप दस परिसर में आज पुलिस संस्मरण दिवस मनाया जाएगा। झारखंड सशस्त्र पुलिस बल जैप दस परिसर में बुधवार को पुलिस संस्मरण दिवस मनाया जाएगा। कमांडेंट संध्या रानी मेहता ने मंगलवार को बताया कि पुलिस संस्मरण दिवस पर आंतरिक सुरक्षा में जान गंवाने वाले झारखंड के वीर सपूतों को याद किया जाएगा और उन्हें श्रद्धांजलि दी जाएगी। यह जानकारी डीएसपी निशा मुर्मू ने दी है। तमिलनाडु से मुक्त हुई झारखंड की 22 युवतियों को मिला नियुक्ति पत्र। तमिलनाडु से मुक्त कराई गई झारखंड की 22 युवतियों को मुख्यमंत्री hemant Soren ने ओरमांझी स्थित कुल्डी इंडस्ट्रियल एरिया के मेसर्स किशोर एक्सपोर्ट में नियोजन को लेकर नियुक्ति पत्र सौंपा है। इस दौरान उन्होंने कहा कि झारखंड में कपड़ा उद्योग के व्यापक संभावनाएँ हैं। आने वाले कुछ दिनों में इस सेक्टर में करीब 8000 युवाओं को रोजगार से जोड़ने का लक्ष्य है। झारखंड में 542 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से बयालीस, चतरा दो, देवघर आठ, धनबाद उनहत्तर, दुमका तीन, पूर्वी सिंहभूम इक्कीस, गढ़वा छः, गिरिडीह दो, गोड्डा चार, गुमला पंद्रह, हजारीबाग छः, जामताड़ा तीन, खूंटी आठ, कोडरमा पाँच, लातेहार तीन, लोहरदगा पाँच, पाकुड़ तीन, पलामू सैंतालीस, रामगढ़ पंद्रह, रांची एक सौ छियानवे, साहेबगंज बारह, सरायकेला खरसावां सत्रह, सिमडेगा छः व पश्चिमी सिंहभूम से चौवालीस मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या संतानवे हजार चार सौ चौदह है, जबकि नब्बे हजार तीन सौ पचासी लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ उनचास की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या छिहत्तर लाख अड़तालीस हजार नौ सौ बीस है, जबकि सड़सठ लाख बानवे हजार तीन सौ चौंतीस लोग स्वस्थ हुए और एक लाख पंद्रह हजार नौ सौ अड़तालीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस चौवन हजार एक सौ बयासी मिले हैं, जबकि इकसठ हजार सात सौ सत्रह लोग स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में मंगलवार को सात मरीज की मौत हुई है, जो रांची से दो, सरायकेला खरसावां से एक, बोकारो से एक, धनबाद से एक, पूर्वी सिंहभूम से एक व खूंटी से एक मरीज की मौत हुई है। मंगलवार को 605 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। स्वस्थ मरीज इस प्रकार हैं: बोकारो बत्तीस, चतरा आठ, देवघर छब्बीस, धनबाद सत्रह, दुमका बारह, पूर्वी सिंहभूम पचास, गढ़वा छः, गिरिडीह दो, गोड्डा दस, गुमला बीस, हजारीबाग बारह, जामताड़ा आठ, खूंटी तीन, लातेहार सात, लोहरदगा पंद्रह, पाकुड़ आठ, पलामू चौवालीस, रामगढ़ तीन, रांची दो सौ पचहत्तर, साहिबगंज पाँच, सरायकेला खरसावां ग्यारह व पश्चिमी सिंहभूम से इकतीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। किसी की भावना को ठेस पहुंचाना मकसद नहीं, निशिकांत। मुख्यमंत्री hemant Soren की ओर से दाखिल शिकायतवाद पर मंगलवार को गोड्डा के सांसद निशिकांत दुबे की ओर से सब जज वन वैशाली श्रीवास्तव की अदालत में पक्ष रखा गया। निशिकांत दुबे की ओर से हाई कोर्ट के अधिवक्ता दिवाकर उपाध्याय की ओर से जवाब दाखिल करते हुए कहा गया कि किसी की भावना को ठेस पहुंचाने की नीयत से सोशल मीडिया पर टिप्पणी नहीं की गई। वही बातें कही जो सार्वजनिक है, ट्वीट करके सिर्फ मामले की जांच की मांग की गई। सिर्फ पुलिस के बूते नहीं है बच्चियों की सुरक्षा, डीजीपी। पुलिस मुख्यालय में डीजीपी एमवी राव ने मंगलवार को संवाददाता सम्मेलन में बच्चियों की सुरक्षा पर चिंता जताते हुए कहा कि बच्चियों की सुरक्षा सिर्फ पुलिस के बूते की बात नहीं है, इसके लिए परिवार व समाज को भी आगे आना होगा। हाल के दिनों में प्रदेश में घटित दरिंदगी की घटनाओं पर डीजीपी चिंतित नजर आए और अब तक हुई पुलिस की कार्रवाई पर संतोष भी जताया। यह भी कहा कि पर्यटन स्थलों के आसपास गश्त तेजी की जाएगी। डॉक्टर प्रशांत और डॉक्टर हराधन को हिंदी साहित्य का सम्मान। बिहार हिंदी साहित्य सम्मेलन कदम कुआं पटना में आयोजित एक सौ एकवें स्थापना दिवस पर गोस्सनर कॉलेज रांची के हिंदी विभाग के सहायक प्राध्यापक डॉक्टर हराधन कोयरी को हिंदी सेवी सम्मान से व डॉक्टर प्रशांत गौरव को पंडित राम नारायण शास्त्री सम्मान से सम्मानित किया गया। केंद्र के सौतेले व्यवहार को जन जन तक पहुंचाएगी कांग्रेस। केंद्र सरकार द्वारा झारखंड के साथ किए जा रहे सौतेले व्यवहार को कांग्रेस जन जन तक पहुंचाएगी। इसके लिए हर जिला मुख्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी। झारखंड प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने जिलावार संवाददाता सम्मेलन करने के लिए प्रदेश प्रवक्ता व कांग्रेस जनों को नामित किया है। इसकी जानकारी देते हुए प्रवक्ता लाल किशोर नाथ शाहदेव ने बताया कि केंद्र सरकार द्वारा कोविड नाइन्टीन के संक्रमण काल में आदिवासी मूलवासी बहुल्य प्रदेश झारखंड से गलत और अलोकतांत्रिक तरीके से चौदह सौ सत्रह करोड़ रुपए आरबीआई के माध्यम से डीवीसी की बकाया राशि वसूल ली गई। रामेश्वर उरांव और बादल तीन दिवसीय दुमका दौरा पर। झारखंड कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष सह राज्य के खाद्य आपूर्ति व वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव और कृषि मंत्री बादल दुमका से झामुमो प्रत्याशी बसंत सोरेन के पक्ष में प्रचार करेंगे। दोनों नेता बुधवार से तीन दिवसीय दुमका दौरे पर रहेंगे। महिला सुरक्षा के लिए बेटियों को दी जाएगी आत्मरक्षा की ट्रेनिंग। झारखंड में दुष्कर्म की घटनाओं पर अंकुश और महिला सुरक्षा को मजबूत करने के लिए पुलिस ने कई कदम उठाने का ऐलान किया है। सूबे के प्रभारी डीजीपी एमवी राव ने मंगलवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि स्कूली छात्राओं को आत्मरक्षा की ट्रेनिंग दी जाएगी। रेप जैसी घटनाओं को रोकने के लिए हर जिलों में विशेष व्हाट्सएप नंबर जारी होगा। साथ ही दुष्कर्म के चार्जशीटेड केस में स्पीड ट्रायल कराकर दोषियों को सजा दिलाई जाएगी।
सरना समितियों के प्रतिनिधिमंडल ने मुख्यमंत्री को सौंपा स्मार पत्र। मुख्यमंत्री hemant Soren को 2021 के जनगणना परिपत्र में सरना धर्म कोड का आवंटन करने के सिलसिले में विभिन्न सरना समितियों के प्रतिनिधिमंडल ने मंगलवार को स्मार पत्र सौंपा। उन्होंने मुख्यमंत्री को बताया कि सरना धर्मावलंबी पिछले चार पाँच दशक से पृथक धर्म कोड की मांग करते आ रहे हैं, लेकिन कोई सार्थक पहल अभी तक नहीं हो सकी है। सीएम से मिले अरविंद ग्रुप कंपनीज का प्रतिनिधिमंडल, पचास हजार रोजगार की संभावना। मुख्यमंत्री hemant Soren से मंगलवार को अरविंद ग्रुप ऑफ कंपनीज के प्रतिनिधिमंडल ने मुलाकात की। उन्होंने मुख्यमंत्री से कहा कि झारखंड की उन्नति के लिए कंपनी सरकार के साथ कदम से कदम मिलाकर चलेगी। इसके लिए वह सरकार के साथ लंबी पार्टनरशिप करने की इच्छुक है। उन्होंने मुख्यमंत्री को बताया कि अगले पाँच वर्षों में यहाँ गारमेंट सेक्टर में लगभग पचास हजार बेरोजगार लोगों को रोजगार उपलब्ध कराने की पूरी संभावनाएं हैं और इसमें कंपनी का अहम योगदान रहेगा। महिलाओं के विरुद्ध हो रहे अत्याचारों पर तत्काल कड़ी कार्रवाई करने का निर्देश। डीजीपी एमवी राव ने पुलिस मुख्यालय में मंगलवार को राज्य के सभी डीआईजी, एसएसपी, एसपी और सीआरपीएफ के समादेष्टाओं के साथ बैठक की। वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए हुई बैठक में डीजीपी ने राज्य में महिलाओं के विरुद्ध हो रहे अपराध, नशे में मारपीट, हत्या सहित अन्य आपराधिक घटनाओं के रोकथाम, माओवादी तथा अन्य उग्रवादी ग्रुप की ओर से अंजाम दिए गए हिंसक घटनाओं सहित अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं पर समीक्षा बैठक की। डीजीपी ने राज्य के सभी एसएसपी और एसपी को झारखंड राज्य में महिलाओं के विरुद्ध हो रहे अत्याचार पर तत्काल कड़ी कार्रवाई करने का निर्देश दिया। संताल की जनता को झामुमो लूटने और ठगने का काम किया बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने मंगलवार को मसलिया प्रखंड क्षेत्र के हरोराईडीह में एक जनसभा को संबोधित कर भाजपा प्रत्याशी लुइस मरांडी के पक्ष में जन समर्थन मांगा। उन्होंने एक बार फिर दोहराया कि झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी संथाल परगना छोड़कर कहीं से भी चुनाव जीत नहीं सकती, इसलिए संथाल परगना के सात सीट अपने ही परिवार में रखना चाहते हैं। इकतीस अक्टूबर तक आधार सीडिंग का कार्य शत प्रतिशत कराए सुनिश्चित। पलामू जिले में आधार सीडिंग का कार्य तेजी से चल रहा है। जिला आपूर्ति पदाधिकारी ने वित्तीय वर्ष 2020-21 में ई पास के माध्यम से 31 अक्टूबर तक आधार सीडिंग का कार्य शत प्रतिशत सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है। रांची विद मास्क अभियान 22 को कोविड 19 अनुरूप व्यवहार कैंपेन को लेकर जिला प्रशासन की तरफ से चलाए जा रहे रांची विद मास्क अभियान के क्रम में 22 अक्टूबर को एक घंटा सेल्फी आवर नामक अनूठी जागरूकता पहल प्रस्तावित है। इस विशेष पहल का मकसद मास्क के प्रति जागरूकता को व्यापक रूप देना है।
Ranchi DDC ने डीएमएफटी और सीएसआर की समीक्षा बैठक की। रांची के डीडीसी अनयन मित्तल ने मंगलवार को विकास भवन सभागार में डीएमएफटी और सीएसआर संबंधी विभिन्न योजनाओं की समीक्षा बैठक की। बैठक में उप विकास आयुक्त ने डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड ट्रस्ट के तहत क्रियान्वित हो रही सभी स्वास्थ्य योजनाओं को त्वरित रूप से पूर्ण का निर्देश दिया। धन्यवाद। झारखंड सरकार बेरोजगार युवाओं को रोजगार देने में कितना सक्षम साबित हो रही है, हमें आप सुझाव अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.